दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे शर्ट का कॉलर और कफ किस तरह से बनाया जाता है। देखिए, हमने चिपका लिया है पहले से कॉलर कफ। चिपकाने के बाद इसको हम बीच में से दो सूत मार्जिन रखते हुए बीचों बीच cutting कर लेते हैं। इसमें नीचे जो अस्तर दूसरा लगाना है, तो कफ पे पहले जिधर से हमने फोल्ड किया है उधर एक दाब से थोड़ा ज़्यादा चौड़ा सिलाई चलाया जाता है। दोनों कप पे सिलाई चला लेते हैं। ये सिलाई चला लिया हमने। इसके बाद जो अंदर ये एक्स्ट्रा इसमें है कपड़ा, इसको cutting कर लेते हैं। जैसा कि हमने बताया आपको कि इसका नीचे जो है दूसरा अस्तर लगाना है। ये स्कूल का यूनिफॉर्म है, तो मेन जो पीस है ये क्रीम कलर का है, तो अस्तर हम इसका यूज करेंगे क्योंकि हमारा ये मेन पीस है जो ये इसी से हमने शर्ट बनाया है। तो अब इसमें रख के कफ जो है ज्वाइंट कर लेते हैं इसका अस्तर। जो pesting है, pesting के बिल्कुल नीचे मशीन चलाना है, ज़्यादा गैप भी नहीं रखना है और बिल्कुल सटा के भी नहीं चलाना है। दोनों कफ को हम ज्वाइंट कर लेते हैं इस तरह से। ज्वाइंट करने के बाद एक दाब का मार्जिन रखते हुए कपड़े को कट कर लेंगे दोनों कफ में इसी तरह से। ये cutting हो गया है। cutting होने के बाद चौक से मार्क कर लेंगे, जितना हमारा pesting है उतना उतना बस। इसके बाद पहले कफ़ी लगा लेते हैं, इसके बाद कॉलर बना के देखेंगे, दिखाएंगे आपको। सबसे पहले आस्तीन को इस तरह से अच्छे से बिल्कुल बैठा के आस्तीन का छांटना पड़ता है। आस्तीन को बिल्कुल अच्छे से बैठा के, ये थोड़ा प्लास्टर कपड़ा इसके लिए सही से बैठता नहीं है, कॉटन वॉटन रहता है या मिक्स रहता है तो अच्छे से बैठ जाता है। और देखिए जो बिल्कुल चाक पट्टी की तरफ हल्का सा हम ढलान रखेंगे। ये देखिए हमने एक आस्तीन जो है छांट लिया है और दूसरे आस्तीन को भी बिल्कुल इस तरह से, ये जो बीच का सिलाई है इस पर अच्छे से नाखून मार लेंगे ताकि बैठ जाए सिलाई। जैसे हमने बताया आपको ये प्लास्टर कपड़ा है, अगर ये कॉटन वॉटन रहता है या मिक्स रहता है तो बिल्कुल अच्छे से बैठ जाता है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है इसको बैठाने के लिए। दूसरा भी आस्तीन हम इस तरह से छांट लेते हैं पहले तो सीधा करके।
इसके बाद एक कप को लेंगे, नाखून मार देंगे सिलाई पे। जो हमने चौक से लगाया है मार्क, वहीं से हमें आस्तीन को लगाना है। एक दाब का सिलाई के जब हमने मार्जिन छोड़ा है, उतना ही हमें इसको अटैच करते हुए चलना, सिलाई करते हुए। और जो बीच का जॉइंट है वहाँ पे हल्का सा प्लेट डाल देंगे। अब देखिए यहाँ पे हम रख के देख लेते हैं यहाँ पे कि हमारा इसमें लगेगा कि नहीं लगेगा प्लेट। मैं इसको फिटिंग ही कटिंग करता हूँ, लेकिन छोटा सा प्लेट इसमें पड़ेगा। दोस्तों एक कप जो है हमने इसमें कच्चा कर लिया है और सेम उसी तरह से दूसरा कप भी आस्तीन जो है कच्चा करना है हमें। पूरा सिलाई करने से पहले एक बार नाप के देख लिया जाता है इस तरह से, ताकि कितना बड़ा प्लेट हमें डालना है आइडिया चल जाए। और इस ज्वाइंट पे हमें बिल्कुल कपड़ा थोड़ा ढीला ही रखना है, या समझ लीजिए यहाँ पे भी हल्का सा प्लेट हमें डालना ही डालना है, सामने वाला प्लेट पड़े या ना पड़े। दोनों कप को इस तरह से हमने इसमें ज्वाइंट कर लिया है। देखिए मिला के यहाँ पे बिल्कुल इस तरह से बराबर होना चाहिए, आप देख लीजिएगा अपना, अगर कम ज़्यादा रहेगा तो फिर से आप उसको सही कर लीजिए। बिल्कुल पॉइंट से पॉइंट मिला के पेस्टिंग के नीचे इसको सिलना है, पेस्टिंग पे बिल्कुल चढ़ना नहीं चाहिए। दोस्तों ये बहुत ही आसान और सिंपल तरीका है कफ लगाने का। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और आप वीडियो को बिल्कुल छोड़ा ना करें, वीडियो को पूरा देखें ताकि कोई भी चीज़ सीखना हो तो वीडियो को पूरा देखें। अच्छे से हम बताने की कोशिश करते हैं अपने तरफ से। देखिए इसे कच्चा कर लिया, पक्का इसको कर देते हैं। पक्का करने के लिए फिर मार्जिन को पूरा अंदर रखेंगे अच्छे से उंगली की मदद से ढकेल के। और यहाँ पर भी एक दाब पे सिलाई चलाया जाता है। हम आस्तीन को अंदर की तरफ खींचेंगे ताकि हमारा जो अस्तर है बाहर ना दिखे, क्योंकि जो इसका अस्तर है दूसरे कलर का है, इसलिए कपड़ा को जो है नीचे वाला अस्तर जो खींच के रखेंगे अंदर अंदर के साइड में। देखिए अब जो है किनारे पे सिलाई चलाना है यहाँ पे लब पे बिल्कुल। तो दोस्तों इस पार्ट में बस इतना ही रहेगा cuf lagane ka. नेक्स्ट पार्ट में हम कॉलर बना के देखेंगे किस तरह से लगाया जाता है। सेम इसी तरह से दूसरा वाला भी कफ लगा के देख लेंगे। हमने लगा लिया है दूसरा वाला कफ भी इसका। अब देखिए इस तरह से कितना अच्छे से बैठ रहा है। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।